जय हिंद दोस्तों। अगर आप भी गोल्डन कार्ड बनाए हैं अपने आईडी से तो आपको प्रोत्साहन राशि मिलने वाली है। जैसा कि पिछले कई दिनों पहले एक अपडेट आई थी जिसमें सभी को प्रोत्साहन राशि देने की बात कही गई थी। उसी के बाद एक और अपडेट है जिसमें प्रारूप भी भेजे गए हैं और साथ में गूगल शीट से खुद ही भरने को भी बोला जा रहा है कि आप अपना अकाउंट नंबर डाल दें, आईएफएससी कोड डाल दें, कौन सा बैंक है वो डाल दें। तब जाके आपके अकाउंट में तीन दिन के भीतर जब ये प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो आपके खाते में पैसे आने वाले हैं। ऐसी ही एक अपडेट है, आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। और साथ में मैं दो ज़िलों का इसमें अपडेट देने वाला हूं आप लोगों को कि किस तरीके से अलग-अलग ज़िलों में अलग-अलग तरीके से आपको ये सारे डिटेल देने पड़ सकते हैं। चूँकि आप लोग कई ज़िले से हैं तो आपके ज़िले में जिस तरीके से अपडेट आएगी आप लोग उसको फॉलो करिएगा और आपका जो भी प्रोत्साहन राशि है उसको ज़रूर ले लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं दोनों ज़िलों का अपडेट देखिए, उससे पहले मैं आपसे निवेदन करूँ, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन ही दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके, सही जानकारी को जान पाए और समझ पाए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपडेट की तरफ, उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे। आयुष्मान भारत योजना अंतर्गत पंचायत सहायकों तथा कम्युनिटी हेल्थ अफसर का आधार नंबर एवं खाता संख्या उपलब्ध कराए जाने के संबंध में दोस्तों इसमें मोबाइल नंबर मांगा गया है जो कि रजिस्टर्ड है इन आधार, आधार से जो रजिस्टर्ड है, नेम एज पर आधार, आधार पे आपका नाम क्या है, gender, date of birth, email ID, Aadhaar number, bank name, bank account number और आईएफएससी कोड। उसके नीचे अगर देखा जाए तो तीन दिवस के भीतर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, यानी कि तीन दिन के अंदर उपलब्ध कराएं। पंद्रह अप्रैल का ये लेटर है और तीन दिन के अंदर यानी कि अट्ठारह अप्रैल तक ये सारी चीज़ें उपलब्ध कराएं ताकि साजिज उत्तर प्रदेश लखनऊ को प्रेषित किया जा सके। उनके उपरांत पंचायत सहायकों तथा सीएचओ के खाते में सीधे धनराशि का हस्तांतरण सुनिश्चित किया जा सके। यह आवश्यक सुनिश्चित करें उपरोक्त प्रारूप पर जो भी विवरण भरा जाए वह अपुष्ट अथवा त्रुटिपूर्ण न हो। तो दोस्तों ऐसी अपडेट है, क्या आपके यहाँ भी जो आपके अधिकारी हैं इस तरीके से अपडेट जारी किए हैं? क्योंकि ये है कार्यालय मुख्य चिकित्सा अधिकारी प्रतापगढ़। दोस्तों आपको याद होगा इससे पहले एक अपडेट आई थी जिसमें स्पष्ट तरीके से बोला गया था कि बेहतर तरीके से कार्य नहीं हो पाना, समय से पेमेंट नहीं देना और जो प्रोत्साहन राशि है वो नहीं देना है। तो इसलिए जल्द से जल्द जो भी ये कार्य कर रहे हैं उनको ये सारी चीज़ें दी जाएं, तब जाके फास्ट कार्य होंगे, तेज़ कार्य होंगे। और जो भी कार्य अभी कंप्लीट नहीं है, यानी कि जिनका भी गोल्डन कार्ड अभी नहीं बना हुआ है वो भी बन जाएगा जब इस तरीके से प्रोत्साहन राशि दे दी जाएगी जो तय है और पेमेंट समय से दिया जाएगा, जो कि पंचायत सहायकों के बारे में बोला गया था। उसके बाद ही अपडेट आई है और इस अपडेट में आप देख रहे हैं क्या-क्या चीज़ें मांगी जा रही हैं।
तो आप लोग भी सतर्क रहें। इस तरीके से अपडेट अगर आपके भी ज़िले में आती है तो आप लोग अपना विवरण दें, तभी जाके आपका जो भी पेमेंट है, जो भी आपकी प्रोत्साहन राशि है, आपने जितने गोल्डन कार्ड बनाए हैं वो उस तरीके से आपको मिल पाने वाली है। हालांकि आप देख सकते हैं ये ज़िला दूसरा है और इस ज़िले में भी ये बोला जा रहा है कि गोल्डन कार्ड जो भी पंचायत सहायक बनाए हैं उनका जो भुगतान किया जाना है, उनके जो भी कार्य करने में तय था कि ये गोल्डन कार्ड पे उनको प्रोत्साहन राशि इतनी दी जाएगी, तो उनका जो भी अकाउंट नंबर है वो सारी चीज़ें उपलब्ध कराई जाए, तभी जाके पंचायत सहायक का आधार कार्ड और अन्य बैंक संबंधित विवरण की आवश्यकता है, ऐसा बोला गया है। और इनसे अपेक्षा भी की जाती है कि पंचायत सहायक का वित्तीय विवरण निर्धारित प्रारूप पर गूगल सीट पर शीघ्र उपलब्ध कराने के लिए संबंधित को निर्देशित करें, यानी गूगल सीट पर ये सारी चीज़ें मांगी गई हैं। हाँ, आप देख सकते हैं ये प्रयागराज का है, वो प्रतापगढ़ का था। तो इसी तरीके से हर ज़िले में अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं। तो आप लोगों ने जो कार्य किया है उसका प्रोत्साहन राशि ज़रूर पाइए। आपके ज़िले में जो भी प्रक्रिया है उसको फॉलो करिए। ये तेरह अप्रैल का है, वो पंद्रह अप्रैल का था, बस दोनों में यही फ़र्क है। उसमें प्रारूप भी दिया गया कि इस तरीके से चाहिए और इसमें गूगल सीट में भरने को कहा। तो साथियों ये थी दोनों चीज़ें, और आपके ज़िले में किस तरीके से ये अपडेट आई है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कुछ ज़िलों में ये प्रक्रियाएं पूरी भी हो गई हैं या फिर पेमेंट मिल गया हो तो वो भी आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपको क्या लगता है ये पेमेंट आपको मिल जाएगा या फिर ये भी अटक जाने वाला है, जैसा कि पेमेंट कई जगहों पे पंचायत सहायकों का छः छः महीने से एक एक साल से अटका पड़ा है। जबकि जो इसके पहले अपडेट आई थी उसमें यह स्पष्ट तरीके से बोला गया था कि पंचायत सहायकों का जो पेमेंट है वो नहीं दिया गया है, साथ में प्रोत्साहन राशि भी नहीं दी गई है। इसके कारण जो कार्य है उसमें तेज़ी नहीं आ रही है। हालांकि पंचायत सहायकों ने स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों से बेहतर कार्य किए हैं। ऐसी भी एक अपडेट थी और मैं आपको दिया था, बाकायदा प्रेस द्वारा वो उसको प्रकाशित भी किया गया था। तो कहीं ना कहीं पंचायत सहायकों की जो छवि है काम करने की बहुत ही मजबूत दिख रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोगों को जो देने की बात कही जा रही है, जैसा कि प्रोत्साहन राशि देने की बात कही जा रही है, तो उसको आप लोग छोड़ दें। आप लोग बिल्कुल ही अगर आपने कार्य किया है इसमें तो अपना प्रोत्साहन राशि जरूर लीजिएगा। जो भी आपके ज़िले में जिस तरीके से आपका अकाउंट लिया जाए या फिर गूगल सीट से लिया जाए या फिर जो फॉर्मेट तैयार करके, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो अन्य अन्य ज़िलों में अलग-अलग तरीके से आपसे डिटेल लिए जा सकते हैं। तो आपके ज़िले में किस तरीके से आपसे डिटेल लिए जा रहे हैं उस पर आपका ध्यान रहे और आप लोग जो भी आपका डिटेल है वो उसमें फिल करें और जो भी आपका प्रोत्साहन राशि है उसको प्राप्त करें। दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको ये जानकारी बेहतर लगी होगी। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहे, हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जानकारी के साथ अगली वीडियो में। फिलहाल के लिए दोस्तों, जय हिंद।